नमस्कार, gk sansar के एक नए और फ्रेश वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो सेशन में हम सब सामान्य विज्ञान से जुड़े टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं को ध्यान में रख के बनाया गया है। तो आप इन सभी क्वेश्चन के साथ गो थ्रू होइएगा, इन दस प्रश्नों का खुद से पहले आंसर देने की कोशिश कीजिएगा और देखिएगा इन प्रश्नों का बिजली आंसर कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। मैक्सिमम क्वेश्चन जो है विभिन्न परीक्षाओं में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं और आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए भी एवरग्रीन क्वेश्चन है, तो आप मिस मत कीजिएगा। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, घड़ियों में इस्तेमाल किया जाने वाला क्वार्ट्ज जो है वह क्या होता है? घड़ी में जो क्वार्ट्ज का इस्तेमाल होता है वह किसका बना होता है? Nitrogen silicate, silicon dioxide, sodium silicate या कैल्शियम सिलिकेट, किसका बना होता है? अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो कमेंट कीजिए। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, यानी कि SiO2। देखिए घड़ियों में जो इस्तेमाल होता है क्वार्ट्ज वो क्या होता है? सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है और यह सिलिकॉन और ऑक्सीजन के योग से बना होता है। अगर हम इसकी मोलर मास की, मोलर मास की बात करें तो कितना होता है? 60.08 ग्राम पर मोल। और वहीं अगर मेल्टिंग पॉइंट आपसे पूछा जाए तो कितना इसका होता है? 1710 डिग्री सेल्सियस और बॉइलिंग पॉइंट जो है 2230 डिग्री सेल्सियस है। इसका प्रयोग जो है खनिज रंगने साथ ही साथ कागज उद्योग में किया जाता है और इससे क्वार्ट्ज युक्त प्रकाश यंत्र तथा रासायनिक उपकरण बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है आपका ऑप्शन बी सिलिकॉन डाइऑक्साइड यानी SiO2। Question number two, निम्न में से कौन सी मिश्र धातु में टीन होती है? आपको बताना है कौन सा ऑप्शन है जिसमें कि टीन मौजूद है। पीतल, सोल्डर, ड्यूराल्यूमिन और इस्पात। तो इस क्वेश्चन का अगर आप आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट कीजिए। सही आंसर जो होगा ऑप्शन बी होगा सोल्डर। देखिए पीतल जो है ये किससे बना होता है? जस्ता और तांबा से। सोल्डर जो है टीन और लेड से बना होता है, जिसमें कि टीन जो होता है 63% होता है और लेड जो होता है वो 37% होता है। वहीं ड्यूराल्यूमिन की बात करें तो इसमें तांबा जो होता है आपका 4%, मैग्नीज होता है आपका 0.5% और बाकी रिमेनिंग जो है आपका एल्युमिनियम होता है। इस्पात आप जानते हैं, इस्पात लोहा और कार्बन इसके मुख्य अवयव होते हैं, ठीक है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि निम्न कार्बन इस्पात जिसे कि मृदु इस्पात भी कहा जाता है उसमें कार्बन की उपस्थिति कितनी होती है, तो 0.15% से लेकर 0.45% तक कार्बन इसमें मौजूद होता है। वहीं मध्यम कार्बन इस्पात जो है उसमें आपका 0.45 से 0.8% तक कार्बन होता है। वहीं अगर आपका उच्च कार्बन इस्पात है तो उसके अंदर 0.8 से लेकर 1.6% तक कार्बन होता है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री, एक रुपए और दो रुपए के सिक्के किसके बने होते हैं? जो एक रुपए और दो रुपए के जो कॉइन होते हैं वो किसके बने होते हैं? Option A ferritic stainless steel, option B चांदी और स्टील, ऑप्शन सी तांबा और निकल का मिश्र धातु होता है, या फिर स्टील और पीतल का बना होता है। एक रुपए और दो रुपए के जो सिक्के हैं वो किसके बने होते हैं? तो आप सब सिक्के जानते हैं, देखते हैं, तो किसका बना होता है ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा option A ferritic stainless steel. इसी का बना होता है एक रुपए और दो रुपए का सिक्का। ये जो स्टील है यह उच्च क्रोमियम और चुंबकीय स्टेनलेस स्टील होता है, जिसमें कार्बन की मात्रा जो होती है वो बहुत कम होती है, और ये अपने लचीलेपन के लिए भी जाना जाता है, और ये जंग और संरक्षण प्रतिरोधी के तौर पे भी जाना जाता है। ठीक है, इसमें जंग नहीं लगता और संक्षारण भी नहीं होता है। फेरिटिक स्टेनलेस स्टील जो है ये मुख्यतः आपका इसका जो उपयोग होता है मोटर वाहन बनाने में होता है, बर्तन बनाने में किया जाता है, सिक्के को ढालने में किया जाता है, और औद्योगिक उपकरण को बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट है। नंबर फोर है, पहला मानव निर्मित संश्लेषित रेशा यानी सिंथेटिक फाइबर कौन सा है? Option A acrylic, option B nylon, option C silicon, option D spandex. तो कौन सा ऑप्शन है जो कि पहला मानव निर्मित संश्लेषित रेशा है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी नायलॉन। ठीक है, nylon is the right answer. यहाँ पे देखिए ऑप्शन ऊपर नीचे है तो ऑप्शन सी करेक्ट है। पहला मानव निर्मित संश्लेषित रेशा कौन सा है? नायलॉन है, और यह एक क्या है, थर्मोप्लास्टिक का बना होता है। ठीक है, जिसमें रेशे और उसके जो लेयर्स होते हैं वह अन्य आकार में उसे ढाला जा सकता है, परतों को अन्य आकार में ढाला जा सकता है। नायलॉन जो है वो आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका प्रयोग जो है दांत साफ करने वाला ब्रश, कपड़े, मोजे, इन सभी को बनाने में यूज किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, गर्म हवा के गुब्बारे में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हीलियम, प्रोपेन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन। गर्म हवा हॉट बैलून जो होता है उसमें कौन सा गैस का प्रयोग होता है? बताइए क्या होगा इसका आंसर? तो नो डाउट आपको पता होगा, नहीं पता तो यहां से जानिए, propane is the right answer. ठीक है, ये आपको पर्यटन करने जो आते हैं, घूमने जो आते हैं लोग, पर्यटक जो आते हैं, उनको हॉट एयर बैलून काफी पसंद होता है, चढ़ इस पे सैर करते हैं। तो इसमें जो है क्या होता है, आप देखेंगे तो हॉट बैलून का जो बनावट रहता है कुछ इस तरह का रहता है, है ना, कुछ इस तरह का रहता है। तो ये टोकरी नुमा जो रहता है आप देख रहे हैं, तो ये जो आप बैलून जो जानते हैं, बैलून जो होता है ये नायलॉन का बना होता है। ठीक है, ये गुब्बारा जो होता है नायलॉन का बना होता है और इसमें आपको नीचे एक टोकरी की तरह दिखता है। इसमें आग जलाकर क्या किया जाता है, गर्म हवा अंदर भरी जाती है, और जब गर्म हवा होता है तो इसका घनत्व जो है, डेंसिटी जो है, वो बाहर की ठंडी हवा की अपेक्षा कम होती है।
और जब हवा को गर्म किया जाता है तब वह फैलता है और घनत्व कम होने के कारण हल्का हो जाता है और फिर गुब्बारा क्या है, धीरे धीरे ऊपर उठने लगता है। इतना आप समझ गए। और जब गुब्बारा जो है हवा में होता है तो प्रोपेन बर्नर यानी प्रोपेन गैस जो है उसके द्वारा लगातार जरूरत के हिसाब से उसमें हवा गर्म की जाती है और इस प्रकार क्या होता है, ये बैलून जो है, हॉट बैलून जो है वह हवा में ऊपर उठता है और सैर करता है। तो ऑप्शन बी सही है, प्रोपेन गैस, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, खाली स्थान एथेनोइक अम्ल का साधारण नाम है। एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है? C H three C double O H. तो क्या है भाई? एसिटिक अम्ल। ठीक है, एथेनोइक अम्ल को सामान्य भाषा में हम एसिटिक एसिड या इसे सिरका भी कहते हैं। इसका केमिकल फॉर्मूला हम लोगों ने यहाँ पे देखा। इसका उपयोग जो है सफाई करने में और अचार बनाने में किया जाता है। कई दफा पूछा जाता है पिकल बनाने में यानी अचार बनाने में कौन सा एसिड का यूज होता है, तो एसिटिक एसिड, इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, टार्टेरिक एसिड किसका एक घटक है? वॉशिंग सोडा, सिरका, बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। देखिए टार्टेरिक एसिड जो है ये आपका इमली में होता है, इस चीज को याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा है इमली में कौन सा एसिड होता है तो टार्टेरिक एसिड होता है। और टार्टेरिक एसिड जो है ये आपका अंगूर में भी पाया जाता है, केला में भी पाया जाता है, है ना, तो इस चीज को याद रखिए। केला में आप पूछ लिया जाए कौन सा एसिड पाया जाता है तो टार्टेरिक एसिड पाया जाता है। और देखिए आपको मैं बताऊं कि ये जो है एसिड वो बेकिंग पाउडर का एक घटक है। किसका? बेकिंग पाउडर का। और बेकिंग सोडा जो है जिसे हम किस नाम से जानते हैं? सोडियम बाइकार्बोनेट के तौर पर जानते हैं। लेकिन बेकिंग पाउडर में क्या होता है? बेकिंग सोडा भी होता है, साथ ही साथ टार्टेरिक एसिड भी होता है और स्टार्च भी होता है, ये सभी मौजूद होते हैं। तो यहाँ पे पूछा है टार्टेरिक एसिड किसका एक घटक है, तो हो जाएगा बेकिंग पाउडर। ठीक है, बेकिंग पाउडर में बेकिंग सोडा भी होता है, आपका टार्टेरिक एसिड भी होता है और स्टार्च भी होता है। क्वेश्चन नंबर एट, एक सुक्रोज अणु यानी कि एक सुक्रोज मॉलिक्यूल में कार्बन परमाणु कितने होते हैं? छह, अठारह, पंद्रह, बारह, कितने होते हैं? तो एक सुक्रोज अणु में परमाणुओं की जो संख्या होती है वो होती है बारह। ठीक है, इसका फॉर्मूला अगर देखें तो C twelve H twenty two और ओ इलेवन होता है। तो इसमें कार्बन की संख्या कितनी है? बारह। तो ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। ठीक है, सुक्रोज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज के संयोजन से बनने वाला यह कार्बोहाइड्रेट है। और आप याद रखिएगा C twelve H twenty two O eleven जो है यह चीनी के रूप में जाना जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि शुगर का, शक्कर का जो है केमिकल फॉर्मूला क्या है, तो यही होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, ग्लिसरॉल को खाली स्थान के साथ मिलाने पर लिपिड बनता है। ग्लिसरॉल को किसके साथ हम मिलाएंगे तो हमें लिपिड मिलेगा? वसीय अम्ल, पेप्टाइड, ओलिगोसैकेराइड या फिर डाइसैकेराइड।
तो किसके साथ मिलाने में भाई? तो वसीय अम्ल के साथ। ठीक है, ग्लिसरॉल को अगर हम वसीय अम्ल के साथ मिलाएं तो लिपिड मिलेगा। तो ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से किस तत्व को वंडर एलिमेंट के नाम से भी जाना जाता है? वंडर एलिमेंट के तौर पे किसे जाना जाता है? सोना, लिथियम, टाइटेनियम, पारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर उम्मीद करता हूं आप सब देंगे। Option C is the right answer, titanium. Titanium धातु को वंडर एलिमेंट के तौर पर जाना जाता है और टाइटेनियम जो है इस सबसे पहले सत्रह सौ इक्यानवे में विलियम ग्रेगर जो कि ब्रिटेन के रहने वाले थे उन्होंने पता लगाया था। और इसका मुख्य खनिज जो है वो कौन कौन सा है? इल्मिनाइट है और रूटाइल है। तो इस तरह से टेन क्वेश्चंस जो थे साइंस से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको पसंद भी आया होगा और आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चंस के आंसर जो है सही दिए होंगे। तो आपको सेशन कैसा लगा अपना फीडबैक जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।